Hey guys, welcome back to my channel beauty tips by Gulshan. तो कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग ठीक होंगे। तो गाइस, आज मैं आपके साथ मेहंदी हेयर पैक शेयर करने वाली हूँ। ये मेहंदी हेयर पैक आपके बालों की सारी प्रॉब्लम्स को दूर कर देगा। ये मेहंदी हेयर पैक आपके बालों को सिल्की, शाइनी एंड स्ट्रॉन्ग बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। साथ ही साथ अगर आपको हेयर फॉल बहुत ज़्यादा हो रहा है तो इसके रेगुलर यूज़ से ये आपके हेयर फॉल को भी काफ़ी हद तक कंट्रोल कर लेगा। और अगर आपको डेंड्रफ की प्रॉब्लम भी है तो ये आपके डेंड्रफ की प्रॉब्लम को भी रिमूव करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरे वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो के एंड में मैं आपके साथ कुछ टिप्स भी शेयर करने वाली हूँ जो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले आपको चाहिए इस तरह की लोहे की कढ़ाई, या आपके पास कोई भी लोहे का बर्तन हो आप उसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आप अपने बालों में मेहंदी का कलर डार्क देना चाहते हैं तो आपको लोहे का बर्तन ही लेना है, और अगर आप अपने मेहंदी का कलर डार्क नहीं चाहते हैं तो आप किसी भी बर्तन का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट मैं इसमें लेने वाली हूँ मेहंदी पाउडर। आप अपने बालों की लेंथ के हिसाब से इसकी क्वांटिटी को कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, पर याद रहे मेहंदी पाउडर आपको अच्छी कंपनी का ही यूज़ करना है। आप अपनी पसंद का कोई भी मेहंदी पाउडर यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसमें 2 से 3 चम्मच आंवला पाउडर ऐड कर देंगे। उसके बाद हम इसमें 2 चम्मच बीटरूट पाउडर भी ऐड कर देंगे। अब इन दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इस हेयर पैक को और इफ़ेक्टिव बनाने के लिए मैंने यहाँ एक बर्तन में 2 गिलास पानी लिया है। उसके बाद मैं इसमें 2 चम्मच चाय पत्ती ऐड करूँगी। अब हम इस पानी को 5 से 7 मिनट के लिए अच्छे से बॉईल होने देंगे, जिससे चाय पत्ती का रंग अच्छे से आ जाएगा। हम चाय पत्ती का पानी इसलिए ले रहे हैं क्योंकि ये बालों को सिल्की शाइनी बनाने के साथ साथ मेहंदी को डार्क कलर देने में भी बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। 5 से 7 मिनट बाद चाय पत्ती का पानी बहुत ज़्यादा डार्क हो गया है। अब हम इसको हल्का ठंडा होने के लिए रख देंगे। पानी ठंडा हो जाने के बाद हम इस पानी को अच्छे से छान लेंगे। हम इस पानी से मेहंदी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद ओवरनाइट इसको ऐसे ही ढककर रख देंगे और नेक्स्ट मॉर्निंग हम इसे अप्लाई करेंगे।
Next morning mehndi का कलर बिल्कुल चेंज हो जाएगा। मेहंदी लगाने से पहले आपको इस मेहंदी में लेमन जूस को ऐड करना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। लेमन जूस ऐड करने से आपके डैंड्रफ की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। तो चलिए इसे अप्लाई करते हैं। आपको मेहंदी लगाने से पहले अपने बालों को अच्छी तरह से कोम कर लेना है और बालों को 2 सेक्शंस में डिवाइड कर लेना है। आप चाहें तो हाथों में ग्लव्स भी पहन सकते हैं, इससे मेहंदी का रंग आपके हाथों पर नहीं लगेगा। मेहंदी को पूरे बालों में अच्छे से लगाना है क्योंकि ये आपके बालों को झड़ने से रोकती है, बालों को लंबा और घना करती है। मेहंदी को आप 2 से 3 घंटे तक अपने बालों में ऐसे ही रहने देंगे और 2 से 3 घंटे बाद अपने बालों को प्लेन वाटर की हेल्प से वॉश कर लेंगे।
तो गाइस, टिप नंबर 1 है, मेहंदी लगाने से पहले आपके बाल एकदम क्लीन होना चाहिए, आपके बालों में ऑयल बिल्कुल भी नहीं लगा होना चाहिए। टिप नंबर 2 है, हेयर वॉश करते टाइम आपको गर्म पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है, ठंडे पानी से ही अपने बालों को वॉश करना है। टिप नंबर 3 है, मेहंदी लगाने से एक दिन बाद आप हेयर ऑयलिंग कर सकते हैं।
टिप नंबर 4 है, इस हेयर पैक के अच्छे रिजल्ट्स के लिए आपको इसे मंथ में 2 से 3 बार ज़रूर यूज़ करना है। टिप नंबर 5 है, मेहंदी हेयर पैक को स्कैल्प पर अच्छे से लगाना है क्योंकि ये आपके स्कैल्प को मजबूत बनाती है।
2 घंटे बाद मैंने अपने बालों को प्लेन वाटर की हेल्प से वॉश कर लिया है। इसको यूज़ करने के बाद मेरे बाल काफ़ी सिल्की शाइनी लग रहे हैं, आप देख सकते हैं इसका कलर काफ़ी अच्छा आया है। ये मेहंदी बालों को नेचुरली कलर करती है, ये आपके बालों को किसी भी तरह का हार्म नहीं करती है। इस हेयर पैक को मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ, आप भी इस हेयर पैक को एक बार ज़रूर ट्राई करना। मेरे लिए इसका एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा है क्योंकि ये मेरे बालों को नेचुरली कलर करता है। कमेंट सेक्शन में आप मुझे ज़रूर बताना कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं बहुत ही जल्द एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।